आज की वीडियो लंग्स प्रॉब्लम के लिए और हार्ट प्रॉब्लम के लिए है। सिंपल सी मसाज टेक्निक से आप अपने हार्ट को और लंग्स को हेल्दी रख सकते हैं। ये मसाज टेक्निक आपको दिन में दो बार दो मिनट के लिए करनी है। इसको सभी लोग कर सकते हैं, जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है या लंग्स की प्रॉब्लम है वो तो करे ही। प्रिवेंशन के तौर पे ये सभी लोग कर सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल लेंगे आप इस एरिया पे जहाँ पे आप देख रहे हैं थंब के नीचे वाले एरिया में, ये हमारे लंग्स का और हार्ट का acupressure पॉइंट है। इस पूरी जगह पे आपको अच्छे से मसाज कर लेना है, पूरा घुमा के। यहाँ पे मसाज की टेक्निक होगी, आप राउंड घुमा सकते हैं, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, या फिर प्रेस रिलीज़ करेंगे या फिर प्रेस करके रखेंगे। आपको यहाँ थोड़ा सा पेन भी होगा अगर आपको हार्ट में कोई प्रॉब्लम है या फिर लंग्स में कोई प्रॉब्लम है। जिनको saans lene mein dikkat है या सीढ़ियाँ चढ़ते समय सांस फूल जाती है, उनके लिए भी बहुत ही अच्छा ये acupressure की थेरेपी है। या जिनको बार बार लंग्स से संबंधित प्रॉब्लम होती है, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, उनके लिए ये बहुत अच्छा acupressure थेरेपी है। ये आपको दोनों ही हाथों पे करना है और एरिया यही रहेगा, अंगूठे के नीचे जो गद्देदार हिस्सा है आपका, ये सुजोक के अनुसार हमारे लंग्स का और हार्ट का acupressure पॉइंट है। यहाँ पे आप इसको अपने अंगूठे की मदद से अच्छे से मसाज करेंगे। पेन रिलीफ ऑयल ले सकते हैं, आयुर्वेदिक ऑयल ले सकते हैं और यहाँ पे बहुत ही आराम से मसाज करेंगे, डीप एंड सॉफ्ट ब्रेथ पे पूरा फोकस करेंगे। तो ये एरिया आप ज़रूर यहाँ पे मसाज करें, उंगली की सहायता से अपने दोनों ही हाथों पे करें। इसको आप दो से तीन मिनट आराम से कर सकते हैं। तो ये लंग्स से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, आपको लंग्स में पानी भर गया है या फिर बहुत सर्दी जुकाम होती है, आपको खांसी होती है, उसमें भी ये लंग्स का acupressure पॉइंट आपको हेल्प करेगा। तो ये आप रोज़ाना करेंगे, बहुत ही इसका आपको अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। घर बैठे ही आप अपने छोटे मोटे जो रोग हैं या फिर अगर स्वस्थ हैं तो भी आप इसको करें, क्योंकि जो स्वस्थ व्यक्ति है उनको आने वाले समय में ये प्रॉब्लम ना हो, उनके लिए बहुत ही बेहतरीन है। पाल्पिटेशन की प्रॉब्लम है, जैसे हार्ट तेज़ धड़कता है या फिर कभी-कभी कम हो जाता है धड़कना, उसके लिए भी ये बहुत ही बढ़िया थेरेपी है। जिनको सांस लेने में प्रॉब्लम है, सीढ़ियाँ चढ़ने में प्रॉब्लम है, उनके लिए भी बहुत अच्छा है। तो हार्ट से संबंधित कोई भी अगर आपकी समस्या है उसके लिए आप ये वाली थेरेपी यूज़ करें। आज मैं दूसरी थेरेपी आपको बताने वाली हूँ, वो है हील पेन के लिए। अगर आपके पैरों में जो दर्द होता है, एड़ियों में, खासकर एड़ियों में जो नीचे वाले तलवे में, उसके लिए मैं आपको थेरेपी बताने वाली हूँ।
तो पहले आप यहाँ पे टेन बार क्लॉकवाइज घुमाएंगे, वन टू थ्री फोर ऐसे घुमाएंगे, काउंट करते जाएंगे और टेन एंटी क्लॉकवाइज प्रेस करेंगे इस एरिया पे। तो ये हमारे थायराइड ग्लैंड को भी हेल्दी रखता है। जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये वाला acupressure पॉइंट जो मसाज है बहुत ही बेहतरीन है। तो लंग्स से संबंधित जिनके फेफड़े में प्रॉब्लम हो जाती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, दमा की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, उनके लिए ये मसाज थेरेपी बहुत ही उपयोगी है। आप यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लेके मसाज करेंगे। तो अब है ये हील पेन के लिए, जिनकी एड़ियों में दर्द होता है, तलवों में दर्द होता है, उनके लिए जो हमारी मिडिल फिंगर है और रिंग फिंगर है, acupressure के हिसाब से हमारे ये दोनों ही पैर को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो ऊपर वाला हिस्सा है ये हमारे एड़ी का, हील का acupressure पॉइंट है। यहाँ पे आप दिन में दो से तीन बार दो दो मिनट के लिए मसाज करेंगे। कोई सा भी ऑयल या क्रीम ले सकते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे मेथी की पट्टी कैसे बनाते हैं, जो हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो मेथी की पट्टी बनाने से पहले हम यहाँ पे acupressure की रिंग को एक से तीन मिनट के लिए स्टिमुलेट करेंगे इस एरिया को। acupressure की रिंग बहुत ही कमाल की होती है। आप चाहें पूरी उंगलियों में सबसे पहले इसको घुमा लें एक से तीन मिनट के लिए। दोनों ही हाथों के आप घुमा सकते हैं। आज हम खाली एड़ी की बात कर रहे हैं तो मैं आपको ऊपर वाला हिस्सा ही इसको स्टिमुलेट कर रही हूँ। तो ऐसा करने से आप देखेंगे जो आपकी एड़ी में पेन था, हील पेन था, उसमें धीरे धीरे आपको आराम मिलने लग जाएगा। इससे ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है acupressure की रिंग से। इसको आप रोज़ाना कर सकते हैं। इसको तो आप अपने पर्स में रख लें, चाहे अपने ऑफिस में, ड्रॉज में, बहुत ही ये काम की रिंग है। अब हम ये बनाएंगे मेथी की पट्टी जो हम लगाएंगे अपने फिंगर्स में। ये डॉक्टर टेप है जो आपको मेडिकल शॉप में आराम से मिल जाएगा। तो मेथी के दाने, जिसको फेनुग्रीक सीड भी कहते हैं, आप एक प्लेट पे फैला लें और इस प्रकार इसमें हम चिपका लेंगे डॉक्टर टेप में अपने मेथी के दाने। तो ये हमारी बन गई मेथी की पट्टी। इसको हम अपने ऊपर वाले हिस्से में यहाँ पे लगा लेंगे। ज़्यादा पेन है आप तो रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर के दोनों अपर जॉइंट पे लगा लें, या फिर अगर आपको राइट साइड पेन है तो राइट वाले मिडिल फिंगर पे लगाएंगे, लेफ़्ट साइड एड़ी में पेन है तो लेफ़्ट फिंगर में आप लगाएंगे। इसको आप कम से कम आठ घंटे लगा के रखें। दिन में लगा रहे हैं, हर एक घंटे में यहाँ पे दबाते रहेंगे तो ये स्टिमुलेट हो रहे होते रहेगा वो एरिया। रात को लगा के भी सो सकते हो और इसको कुछ दिन आप करिए, लगातार करिए आप, जब तक आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। मेथी का दाना नेक्स्ट डे चेंज हो जाएगा, ये वाला यूज़ नहीं होगा।
तो ये आपके हील पेन के लिए, एड़ी के पेन के लिए, जो एड़ी की हड्डी बढ़ जाती है उसके लिए, पैर जो ज़मीन में रखते ही तलवे आपके गर्म होने लगते हैं उसके लिए भी बहुत ही बढ़िया ये acupressure की थेरेपी है, सीड थेरेपी है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से आप घर बैठे ही अपनी छोटी मोटी समस्या को ठीक कर सकते हैं। Acupressure थेरेपी प्रिवेंशन के रूप में भी यूज़ की जाती है, तो इसको कोई भी कभी भी कर सकता है। डॉक्टर्स की आप दवाई लेते हैं तो लेते रहिए और अपना ये थेरेपी भी साथ में कर सकते हो। फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर करें।